नमस्कार साथियों, Hindi netshala चैनल में आप सभी का पुनः हार्दिक अभिनंदन है। आपकी आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं, असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती, आरपीएससी की second grade, first grade, college lecturer भर्ती, नेट जेआरएफ परीक्षा सहित विभिन्न राज्यों से आयोजित होने वाली पीजीटी इत्यादि पर, भर्ती परीक्षाओं के सिलेबस को दृष्टिगत रखते हुए वर्तमान में सबसे चर्चित और प्रसिद्ध प्रैक्टिस बुक हम सॉल्व कर रहे हैं अपने इस चैनल पे। इसी के अंतर्गत हिंदी साहित्य के इतिहास में आधुनिक काल की नाटक गद्य विधा से संबंधित प्रश्नों को आज की कक्षा में हम सॉल्व करेंगे। इनमें से बहुत सारे प्रैक्टिस सेट मैं नाटक गद्य विधा से रिलेटेड पहले अपलोड कर चुकी हूँ, उनमें बहुत विस्तृत व्याख्या सहित मैंने समझा दिया है। थोड़ा सा हम अपनी नाटक गद्य विधा को जल्दी समाप्त करेंगे क्योंकि अब प्रश्न रिपीट हो रहे हैं, यानी इतने प्रैक्टिस सेट हमने नाटक के कर लिए हैं कि कुछ नया सीखने को नहीं है। लेकिन ये बुक मैं आपको करवा रही हूँ तो मैं जितने भी प्रश्न हैं आपके पूरे करवाऊंगी, आपको भले ही रिपीट हो रहे हों, एक आध रिपीट भी हो रहा हो तो दिक्कत नहीं है, कम नहीं पड़ना चाहिए। जल्दी से नाटक को समाप्त करेंगे, फिर हम उपन्यास गद्य विधा की प्रैक्टिस भी करेंगे। तो आइए इस कक्षा का पहला और नाटक गद्य विधा का तीन सौ छत्तीसवां प्रश्न देख लेते हैं। मुद्रा रक्ष, मुद्रा राक्षस नाटक का नायक कौन है? सिद्धार्थक, समिद्धार्थक, चाणक्य अथवा चंद्रगुप्त। सही ऑप्शन है option number C Chanakya. Mudra Rakshas नाटक का नायक चाणक्य है। यह संस्कृत के कवि विशाख दत्त द्वारा रचित सात अंकों का नाटक है। यह वीर रस प्रधान नाटक है। इसके प्रमुख पात्र हैं नंद, राक्षस, चंद्रगुप्त, मलयकेतु, क्षपणक, चंदनदास, शंकरदास, करभक्त आदि। इसका उपजीव्य ग्रंथ विष्णु पुराण है। यह राजनीतिक दृष्टि से उत्कृष्ट नाटक है। तो उपजीव्य ग्रंथ कौन सा है? विष्णु पुराण। विष्णु पुराण है और ये संस्कृत कवि विशाख दत्त द्वारा रचित सात अंकों का नाटक है। नायक कौन है इसमें? चाणक्य। मुद्रा राक्षस नंद का मंत्री था, प्रधानमंत्री था। चाण अपने चंद्रगुप्त, जयशंकर प्रसाद का चंद्रगुप्त पढ़ा है हिंदी बुकशाला पर, वहां इसको देखा था। नाटक भी खैर आपने चंद्रगुप्त वाला देखा होगा, उसमें देखा होगा मुद्रा राक्षस, जिसे वो राक्षस कहकर संबोधित करता था, वो उसका प्रधान सचिव था, मंत्री था, प्रधानमंत्री था उसका, और उस, उसकी मुद्रा ही चलती थी, तो उसको मुद्रा राक्षस, वो सारे कार्यों में उसी की मुद्रा का प्रयोग होता था। तो मतलब मुद्रा तो नंद की थी, नंद राजवंश की थी, लेकिन यूज उसको वो करता था आदेश देते समय, तो उससे संबंधित कोई प्रसंग है तब वो मुद्रा राक्षस के नाम से विख्यात हुआ। आगे देख लेते हैं, कौन कार्यावस्था के अंतर्गत नहीं आता? प्रयत्न, प्रत्याशा, फलागम, उत्पाद्य।
तो कार्यावस्था के अंतर्गत उत्पाद्य नहीं आता, यूपीपीजीटी 2013 में यह पूछा हुआ है। फल प्राप्ति के लिए किए जाना वाला व्यापार कार्य है। यह नाटक में प्रारंभ से लेकर अंत तक विस्तृत रहता है। इस विस्तार के पांच भाग किए गए हैं जिन्हें कार्यावस्था कहते हैं। ये हैं आरंभ, प्रयत्न, प्रत्याशा, नियताप्ति, फलागम। आरंभ, प्रयत्न, प्रत्याशा, नियताप्ति, फलागम। कौन सी भारतेंदु की रचना नहीं है? वैदिक हिंसा, हिंसा न भवती, पद्मावती, विशस्य विषौषधम, बादशाह दर्पण। तो पद्मावती भारतेंदु की रचना नहीं है। पद्मावती पंडित बालकृष्ण भट्ट का नाटक है। पद्मावती किसका नाटक है? बालकृष्ण भट्ट का नाटक है। बाकी भारतेंदु की पूरी व्याख्या देख चुके हैं, आगे बढ़ेंगे। बाबू तोताराम ने जोसेफ एडिसन के नाटक कैटो का अनुवाद किस नाम से किया? तो कैटो का अनुवाद इन्होंने कृतांत नाम से किया। बाबू तोताराम ने जोसेफ एडिसन के नाटक कैटो का अनुवाद कृतांत नाम से किया। पांचवें पैगंबर नाटक के लेखक कौन हैं? भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। यह एक अनुदित, सॉरी, पांचवें पैगंबर नाटक के लेखक भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। इतना ही देखिएगा, अनुदित कौन से हैं, ओरिजिनल कौन से हैं, पिछले प्रैक्टिस सेट में कर चुके हैं। नहीं भी करे हैं तो सरस्वती पांडे की बुक में एज इट इज दिया हुआ, वहीं से ये छाप दिया है इन लोगों ने भी, तो आप देखिएगा। कौन सा भारतेंदु जी का अनुदित नाटक है? तो विद्या सुंदर अनुदित नाटक है और सर्वाधिक उनके अनुदित नाटकों में विद्या सुंदर ही पूछा जाता है। भारत में सबसे पहले पश्चिमी रंगमंच की स्थापना कहाँ हुई? बंगाल में हुई। अंग्रेजों द्वारा प्रथम रंगशाला प्ले हाउस नाम से सन 1776 कलकत्ता में स्थापित किया गया। काशी में नेशनल थिएटर के स्थापना के प्रेरक कौन रहे? तो काशी में नेशनल थिएटर की स्थापना के प्रेरक भारतेंदु हरिश्चंद्र रहे। श्रृंगार और वीर रस प्रधान नाटक कौन सा है जिसमें श्रृंगार भी हो और वीर भी हो? मयंक मंजरी है। मयंक मंजरी किशोरीलाल गोस्वामी का है। इनके अन्य नाटक हैं चौपट चपेट। मयंक मंजरी है जिसमें श्रृंगार और वीर दोनों रस प्रधान हैं। शेक्सपियर के सभी नाटकों का हिंदी अनुवाद किसने किया? लाला सीताराम ने। मोहन राकेश, विद्यानिवास मिश्र, जागनिक, तो ये सब नहीं है, लाला सीताराम ने किया। मोहन राकेश तो अपने ओरिजिनल नाटकों के लिए फेमस है और जो कि हम अपने उस पर पढ़ रहे हैं, किस पे पढ़ रहे हैं? बुकशाला पे पढ़ रहे हैं। शेक्सपियर के सभी नाटकों का अनुवाद लाला सीताराम ने किया। ये सब आपके दिल्ली के भी में पूछे हुए हैं, कुछ के वी एस के हैं, बाकी दिल्ली के वी वाला जो उसमें पूछे हुए हैं। संभवामी युगे युगे नाटक के रचयिता हैं जे जे हरिजीत, ये आपके आधुनिक नाटककार हैं, ठीक है। संभवामी युगे युगे मतलब तत्कालीन जो जो अभी भी रचना कर रहे हैं, इनमें से बहुत से अभी भी जीवित हैं तो उनके विषय में है। बाकी जैसे प्रसाद हैं, सहानी हैं, ये लोग तो खैर नहीं रहे, ये हैं। तो जे जे हरिजीत हैं, मतलब अद्यतन अधुनातन इसको कहेंगे आप, अद्यतन से पूछा हुआ प्रश्न है आपका।
जे जे हरिजीत संभावी युगे युगे नाटक के रचयिता हैं। इनकी अन्य रचना है रंगायन, महाराज नंद कुमार, सम्राट स्कंदगुप्त, विद्रोही वैतरणी के पार इत्यादि। जयशंकर प्रसाद के नाटकों का सही अनुक्रम बार बार पूछा जाता है। मैंने आपसे पहले भी कहा है, प्रसाद हैं, भीष्म साहनी हैं, सुरेंद्र वर्मा हैं, मोहन राकेश हैं, चार पांच नाटककार ऐसे हैं जिनको आप रट लीजिएगा। जयशंकर प्रसाद के नाटकों का सही अनुक्रम रहेगा विशाख 1921, अजातशत्रु 1922, कामना 27, स्कंदगुप्त 28। विशाख, अजातशत्रु, कामना और स्कंदगुप्त। चंद्रगुप्त नाटक की नायिका है कार्नेलिया। चंद्रगुप्त नाटक की नायिका है कार्नेलिया। चंद्रगुप्त नाटक की नायिका है कार्नेलिया। कौन सा सुमेलित नहीं है? चतुरसेन शास्त्री का है उत्सर्ग, चंद्रगुप्त विद्यालंकार का है अशोक, हरिकृष्ण प्रेमी का है प्रतिशोध, सिद्धलिंग पंडे पंडंट शेट्टी का विशाखा, ये सुमेलित नहीं है क्योंकि ये जो है शिरवाडकर यांचा का है। ये किसका है? शिरवाडकर यांचा का है। कल्पांतर क्या है? कल्पांतर एक गीति नाट्य है और इसके रचयिता गिरिजा कुमार माथुर हैं। कल्पांतर एक गीति नाट्य है जिसके रचयिता गिरिजा कुमार माथुर हैं। कल्पांतर एक गीति नाट्य है जिसके रचयिता गिरिजा कुमार माथुर हैं। जन नाट्य मंच की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस में कलकत्ता में हुई। ठीक है, जन नाट्य मंच की स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस कलकत्ता में हुई। नुक्कड़ नाटक के जनक किसे माना जाता है? तो सफदर हाशमी को नुक्कड़ नाटक का जनक माना जाता है। इनका जन्म दिवस जन्म दिवस बारह अप्रैल को नुक्कड़ नाटक के रूप में मनाया जाता है। सो सफदर हाशमी नुक्कड़ नाटक के जनक हैं। तो ये वन लाइनर के रूप में मैं आपको करवा रही हूँ, ऑप्शंस की इसमें ज़रूरत नहीं है। जहाँ ऑप्शंस पढ़ने की आवश्यकता है, उनकी व्याख्या की आवश्यकता पूरा मैं आपको करवाऊंगी। इनफैक्ट मैं करवा चुकी हूँ पुराने प्रैक्टिस सेट में। चैनल पर पहली बार हैं तो प्लेलिस्ट से आप आधुनिक काल को पूरा पढ़ सकते हैं अध्यायवार, यानी भारतेंदु द्विवेदी, इस तरीके से क्रमबद्ध रूप से हम यहाँ पर पहुंचे हैं। गद्य विधाएं आपकी रह रही हैं, फिर आपका आधुनिक काल पूर्ण हो जाएगा। बात करें आपके आदिकाल, भक्तिकाल और रीतिकाल के प्रेक्टिस सेट्स के लिए, तो वो आपको वो प्रैक्टिस बुक पूरी की पूरी हिंदी बुकशाला चैनल पर उपलब्ध है। इसी चैनल का दूसरा भाग है, आप कह सकते हैं Hindi netshala पार्ट वन है तो हिंदी बुकशाला पार्ट टू है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगी, तो कंप्लीट तैयारी हेतु दोनों चैनल्स की प्लेलिस्ट आपको चेक करनी पड़ेगी और संतुष्ट हो तो फिर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, वहाँ पर भी आपका रीतिकाल का बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रैक्टिस सेट मैंने अभी अपलोड कर दिया है, यानी ये जब आपको मिलेगा तो उससे पहले बुकशाला पर भी एक प्रैक्टिस सेट आपका अपलोड हो जाएगा।
पूरी तैयारी करना, अब ऐसा तो है नहीं कि आधुनिक काल को आप पढ़ लेंगे और बाकी के कालों को छोड़ देंगे, वो तो है नहीं, सारा आपको पढ़ना है, इतनी मोटी बुक है, इसीलिए दोनों चैनल्स पे करवा रही हूँ। कृपया करके आप वीडियोस को लाइक करें और अपने मित्रों तक शेयर ज़रूर करें। पंडित जवाहरलाल नेहरू और ब्रह्मावर्त के पृथु के बीच विलक्षण साम्य किस नाटक में है? पहला राजा। तो ये विलक्षण साम्य पहला राजा में है। पहला राजा नाटक के रचयिता जगदीश चंद्र माथुर हैं। इनके अन्य नाटक हैं कोणार्क, शारदिया, रघुकुल रीति, दशरथ नंदन इत्यादि। थोड़ा सा किताब को सेट करेंगे फिर पढ़ते हैं। कुमार, यह मृत्यु और निर्वासन का सुख तुम अकेले ही लोगे, यह नहीं हो सकता। किस नाटक की पंक्ति है? ध्रुव स्वामिनी की। 1933 ईस्वी में रचित ध्रुव स्वामिनी नाटक के लेखक जयशंकर प्रसाद हैं। यह नाटक विशाख के देवी चंद्रगुप्त के आधार पर लिखा गया है, जबकि जन्मेजय का नागयज्ञ, एक घूंट कामना आदि प्रसाद के ही नाटक हैं। सच है, वीरता जब भागती है तब उसके पैरों से राजनीतिक छल छंद की धूल उड़ती है। यह कथन प्रसाद के किस नाटक का संवाद है? ध्रुव स्वामिनी का संवाद है। प्रसाद के नाटक हम हिंदी बुकशाला चैनल पे पढ़ चुके हैं, आपको मिल जाएंगे इजीली। उक्त कथन मंदाकिनी द्वारा कहा गया है। नागबोडस द्वारा लिखित नाटक कौन सा है? खूबसूरत बहू। जीआईसी पीजीटी 2015 में पूछे हुए हैं दोनों। नागबोडस द्वारा लिखित नाटक है खूबसूरत बहू, बहू योर्थ फेथफुली, अमृत पुत्र, यमगाथा, ये सब नहीं है, ठीक है। अन्य नाटक इनके देख लेते हैं, वसीयत, दलित, तोता झूठ नहीं बोलता, पढ़ो फारसी बेचो तेल। इन बाकी का यहाँ पर व्याख्या अब इन्होंने नहीं दी है, इसीलिए नहीं दी है इस बुक में भी, क्योंकि ये सब आ चुके हैं। योर्स, योर्स फेथफुली, यमगाथा, सबकी व्याख्या पूर्व में आ चुकी है, इसीलिए आप क्रमबद्ध रूप से पढ़ें। नाटक को पढ़ रहे हैं तो नाटक के विधा को पढ़ रहे हैं तो नाटक विधा के सभी प्रेक्टिस सेट्स आप एक साथ करें। उत्तरायण किसकी कृति है? रामकुमार वर्मा की कृति है उत्तरायण। उत्तरायण डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने हिंदी में सर्वप्रथम पश्चिमी नाट्य विधान को ध्यान में रखकर बादल की मृत्यु 1930 एकांकी की रचना की थी। इनके द्वारा रचित अन्य कृतियां हैं चित्ररेखा, चंद्रकिरण, राजरानी, सीता, पृथ्वीराज की आंखें, एकलव्य, उत्तरायण, संस्कृत साहित्य, संकेत, आकाश गंगा इत्यादि। कौन सी रचना एकांकी है? तो इनमें से नदी प्यासी थी ये एकांकी है धर्मवीर भारती की। परिंदे तो कहानी है, सबने पढ़ी है। सुहाग के नुपुर यह उपन्यास है अमृतलाल नागर का। गुल की बन्नो कहानी है किसके? धर्मवीर भारती की।
कौन जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित नाटक कौन सा नहीं? अजातशत्रु, ध्रुवस्वामिनी, स्कंदगुप्त और तितली। तितली इनका उपन्यास है, बाकी तो हम अपने चैनल पे पूरे पूरे पढ़ चुके हैं तो गड़बड़ झाला नहीं होगा। प्रसाद के अन्य उपन्यास कंकाल तथा इरावती हैं। इरावती इनका अपूर्ण है। नाटककार के रूप में ये ज़्यादा प्रसिद्ध हैं और नाटकों में इनका सज्जन, कल्याणी परिणय, करुणालय, प्रायश्चित, राज्यश्री, विशाख, अजातशत्रु, जन्मेजय का नागयज्ञ, कामना, स्कंदगुप्त एक घूंट, तो ये एकांकी है इनकी। चंद्रगुप्त तथा ध्रुव स्वामिनी फेमस हैं। देखिए इस वीडियो को थोड़ा छोटा रखेंगे, ठीक है, पुनः क्योंकि आप बुकशाला वाला भी पढ़ लीजिएगा, और क्योंकि पुनः मैं आपके समक्ष उत्तरकांड का जो है वीडियो, उत्तरकांड को भी मैं जल्दी पूरा करवाने के पक्ष में हूँ, मेरा प्रयास जारी है। तो छोटा सा एक वीडियो ये आपको प्रातःकाल मिल जाएगा, दोपहर तक मिल जाएगा, आज दोपहर तक आपको ये मिल जाएगा वीडियो, तो इसको देखिएगा। आज 20 जुलाई है तो आपको ये दोपहर तक मिल जाएगा, और फिर शाम को उत्तरकांड मैं आपको वीडियो डाल दूंगी, उसको आप लोग पढ़ें, सुनें, समझें। आपके सिलेबस में नहीं है तो भी पढ़ सुन लें, एक अच्छी चीज़ है। और मिलती हूँ आपसे पुनः उत्तरकांड के वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।